नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है Dr. Meelam Sharma इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि Migranics Tablet का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है Migranics Tablet को कैसे लेना चाहिए और Migranics Tablet की वजह से क्या side effects हो सकते है और यह भी डिसकस करेंगे कि माईग्रानेक्स टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में माईग्रानेक्स टेबलेट को लेना रेकमेंडेर नहीं होता है माईग्रानेक्स टेबलेट का उपयोग माईग्रेन को ठीक करने के लिए किया जाता है माइग्रेन होने पर बहुत तेज सिरदर्द होता है माइग्रेन का सिरदर्द ज्यादा तर सिर के एक हिस्से में होता है लेकिन माइग्रेन का दर्द पुरे सिर में भी हो सकता है इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में माइग्रेन का दर्ध होने पर सिरदर्ध होने के साथ साथ उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आधी लक्षन भी हो सकते हैं. इसके अलावा चक्कर आने की समस्या को भी ठीक करने के लिए Dr. Migranix Tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं Migranix एक ड्रैंड नेम है Migranix Tablet के अंदर salt composition फ्रूना रिजिन होता है Migranix Tablet 5Mg वर 10Mg की strength में अवेलेबल है दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि माइग्रानेक्स टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है माइग्रानेक्स टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है माइग्रानेक्स टैबलेट को शाम के समय लेना रेक्मेंडेड ह आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर माइग्रानेक्स 5-AMG टैबलेट या माइग्रानेक्स 10-AMG टैबलेट को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं. लेकिन माइग्रानेक्स टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको माइग्रानेक्स टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर में माइग्रानेक्स टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में माइग्रानेक्स टैबलेट की वजह से कुछ सामाने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे मींड अधिक आना, शरीर का वजन ज्यादा होना, शरी मुझ में सूखापन, त्वचा पर रैशेस, सिर्चक्राना और नींद ना आने की समस्या हो सकती है अगर आपको माईग्रानेक्स टेबलेट को लेने के बाद कोई भी असामानने लक्षन होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की माईग्रानेक्स टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में माईग्रानेक्स टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है डिप्रेशन होने पर और पार्किंसन्स डिजीस होने पर माइग्रानेक्स टैबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं होता है इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना माइग्रानेक्स टैबलेट को नहीं लेना चाहिए Migranics Tablette को लेने के बाद driving नहीं करनी चाहिए और अएसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए. जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवशक्ता होती है. क्योंकि Migranics Tablette की वजह से कुछ व्यत्तियों को नींद ज्यादा आने की समस्या हो सकती है. माईग्रानेक्स टैबलेट केवर माईग्रेन के अटैक को होने से रोकती है माईग्रानेक्स टैबलेट माईग्रेन की वजह से हुए सिर्दर्द को ठीक नहीं करती है इसलिए migranics tablet को migraine की वजह से हुए सिर्दर्द को ठीक करने के लिए नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिती में migranics tablet काम नहीं करेगी. अगर किसी व्यक्ति को migranics tablet या इसके किसी भी ingredient से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को migranics tablet का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं migranics tablet को ले सकती है या नहीं. pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए migranics tablet का सेवन करना rate mandate नहीं है. इसलिए pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को migranics tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को माईग्रानेक्स टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका माईग्रानेक्स टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते आपका प्रश्न है कर दो करता हैं।